कुछ दिनों में होली है, पूरा देश होली के रंग में सराबोर होने वाला है। हिंदू धर्म में होलिका दहन का भी अपना महत्व है। होलिका दहन की परंपरा सालों से निभाई जा रही है, लेकिन इसमें कोई दोहरा नहीं है कि होलिका दहन के बाद पर्यावरण को भी काफी नुकसान पहुंचता है। इसी पर पर्यावरण को बचाने और गौ संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए Jaipur में करीब 500 जगहों पर गाय के गोबर से बनी लकड़ी से होलिका दहन किया जाएगा। तो वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर संपूर्ण Gujarat में होली पर गौ काष्ठ का प्रयोग किया जाएगा, जिसके लिए राजधानी Jaipur के पिंजरपोल गौशाला से करीब 200 metric ton की गौ पता चले गौकाष्ठ से बनी लकड़ी को Gujarat और करीब 1700 metric ton पूरे भारतवर्ष में भेजा गया है। अखिल भारतीय गौशाला सहयोग परिषद के अंतर्राष्ट्रीय संयोजक और भारतीय जैविक किसान उत्पादक संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर अतुल गुप्ता ने PM Modi को पत्र लिखकर श्री पिंजर पोल गौशाला में आमंत्रित किया है। साथ ही निवेदन किया है कि गौकाष्ठ निर्माण को बढ़ावा देने हेतु Bharat में गौ उद्योग ग्राम कार्यक्रम बनाए जाएं। PM Modi के आह्वान के बाद Rajasthan में भी डेयरी और पशुपालन विभाग मंत्री जोराराम कुमावत ने भी संपूर्ण प्रदेशवासियों से होलिका दहन पर गोकाष्ठ से बनी लकड़ी का प्रयोग करने की अपील की है।
मैं Rajasthan की समस्त जनता से आह्वान करना चाहूँगा, निवेदन भी करना चाहूँगा कि गाय की गोबर से लकड़ी मार्केट में या जहाँ भी कोई उपलब्ध हो तो जो होली जब अपन होली दहन करे तो वो गाय के गोबर की निर्मित की हुई लकड़ी से होली दहन करे तो निश्चित रूप से उससे धुआँ भी कम होगा, प्रदूषण भी कम होगा और वो लकड़ी जलती भी जल्दी है तो उसका फायदा भी निश्चित रूप से होगा। और गाय का जो गोबर है, गोबर के प्रति लोगों की रुचि बढ़े बढ़ेगी और गाय पालने में इससे भी लोगों की रुचि बढ़ेगी।
होली का त्यौहार अब से कुछ ही दिनों में आने वाला है और जाहिर सी बात है होली के त्यौहार पर होली का दहन होता है, लकड़ियाँ उसमें जलाई जाती हैं, लकड़ियाँ जलती हैं तो कहीं ना कहीं त्यौहार तो हमारा मन जाता है, लेकिन पीछे छूट जाता है प्रदूषण जो हमारे एटमॉस्फेयर को, वातावरण को ख़राब करता है। इसी चीज़ को दूर करने के लिए पिछले सात साल से एक व्यक्ति लगा हुआ है और आज कहीं ना कहीं उसकी कोशिश को एक अंजाम मिला है। हमारे साथ में अतुल गुप्ता जी मौजूद हैं। अतुल गुप्ता जी सात साल से आप गौकाष्ठ बना रहे हैं, गाय के गोबर से लकड़ी बना रहे हैं ताकि जब ये लकड़ी जले, गाय के गोबर से बनी हुई लकड़ी जले तो न सिर्फ हमारा पर्यावरण शुद्ध हो सके बल्कि गाय के गोबर का जो इस्तेमाल है वो कमर्शियली भी हो सके। अब आपको एक अचीवमेंट आपको मिला है, आपसे जानना चाहेंगे वो क्या है?
देखिए, गाय के गोबर की लकड़ी का विचार आज से सात वर्ष पूर्व आया, जब हम श्री पिंजरापोल गौशाला में गाय के गोबर का जब हमने देखा कि यहाँ पर व्यावसायिक उपयोग नहीं हो रहा है, तो हमने गाय के गोबर की लकड़ी, गाय के गोबर की खाद तथा बड़े स्तर पे इसको निर्यात करने का विचार रखा।
गाय का गोबर दुनिया में वो वस्तु है जो कि धरती से लेकर के आसमान तक सभी को स्वच्छ और पवित्र बनाने का कार्य करता है। इसमें 300 प्रकार के बैक्टीरिया होते हैं और इसमें ऐसे मेल, मेल्टिंग एजेंट होते हैं जो कि जलने में ऑक्सीजन देते हैं, यदि बैक्टीरिया हो तो पर्यावरण की सुरक्षा करने का काम करते हैं, मनुष्य के जीवन में रोगों से लड़ने की क्षमताएँ देते हैं। इस कार्य को हम लगातार सात वर्षों से प्रशिक्षणों के माध्यम से, अपने ऊर्जावान गतिविधियों के माध्यम से, स्वयं सहायता समूह के माध्यम से आगे फैलाने का कार्य कर रहे हैं। आ, इस बार लगभग हमने 100, 200, 500 हर साल गतिविधियाँ बढ़ाते हुए पहले 100 मैट्रिक टन, 200 मैट्रिक टन, इस तरह से पूरे देश भर, राज्य भर में पाँच दो हज़ार मैट्रिक टन का हमने उत्पादन किया, जिसमें 1700 मैट्रिक टन उत्पादन हमने सेल सोल्ड आउट कर दिया पूरे देश भर में। इस बार माननीय नरेंद्र मोदी जी का जो आह्वान है विकसित भारत, उसकी कड़ी में अहमदाबाद Gujarat में एक मैंडेट पास हुआ कि गाय के गोबर की लकड़ी से ही वहाँ पर होलिका दहन का कार्यक्रम चलेगा। तो इसको लेकर के हमारे पास में बहुत सारे ऑर्डर्स एक साथ अचानक से आए, जिसमें लगभग 200 मैट्रिक टन की सप्लाई जो है हमारे लोगों के द्वारा की जा रही है और कल ही एक 20 टन का ट्रक भी यहाँ से गाय के गोबर की लकड़ी का यहाँ से जाने वाला है। तो महत्वपूर्ण बात यह है कि देश में गाय के गोबर की लकड़ी का व्यावसायिकीकरण दस रुपये किलो की रेट में जब कोई व्यक्ति खरीद करके और दस का रुपये किलो का भाड़ा देकर, यानी बीस रुपये किलो में इसको जो है जला करके इससे पर्यावरण की सुरक्षा कर रहे हैं, अपने त्योहारों को सांस्कृतिक बना रहे हैं, सनातन धर्म की रक्षा कर रहे हैं और साथ में एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं कि गौशालाओं की इनकम का भी प्रोत्साहित कर रहे हैं, इनकम को प्रोत्साहित कर रहे हैं। तो ये हमारे लिए अनंत खुशी की बात है। हम लोग सात साल से लगातार एक प्रयत्न कर रहे हैं कि गौशालाओं को स्वावलंबी बनाया जाए, गाय के गोबर की महिमा पूरी धरती पे पहुंचाई जाए और पूरे विश्व में गाय के गोबर को निर्यात किया जाए और Rajasthan राज्य को गौ आधारित प्रदेश यानी जैविक प्रदेश बनाया जाए। इस संकल्प को हम पूरा करने के लिए हमारा टारगेट था कि हम 2030 तक इसको हम पूरा अचीव करेंगे, जिस तरह से हम काम कर रहे हैं। लेकिन माननीय मोदी जी का जो हमें सहयोग और मिला है और जिस तरह से उनके विचार हम हमारे विचारों के साथ कनेक्ट हुए हैं, तो हमें निश्चित लगता है कि बहुत जल्दी Rajasthan के गांव-गांव के अंदर ये गौ उद्योग ग्राम निश्चित बनेंगे और हम जो है इस गौ उद्योग ग्राम की संरचना का जो हमने मॉडल बना रखा है, जो श्री पिंजरापोल गौशाला के अंदर है, उसमें मैं माननीय मोदी जी से भी निवेदन करूंगा कि आप जब दूर दिल्ली से हमारी मदद कर रहे हैं तो एक बार आप जयपुर आएँ, एक बार आकर के यहाँ देखें। श्री पिंजरापोल गौशाला में 300 प्रकार की जड़ी बूटियाँ लगाई हुई हैं, किसानों को प्रशिक्षण दे रहे हैं, गौशालाओं को प्रशिक्षण दे रहे हैं और स्वयं सहायता समूह को ट्रेंड कर रहे हैं और राज्य के और देश के विकास में अपना अमूल्य योगदान जो यहाँ से दिया जा रहा है उसकी, उसको यहाँ प्रोत्साहित करने के लिए आप पधारें।
बिल्कुल अतुल जी, एक सवाल ये भी बनता है, जैसे आपने कहा कि आप स्वयं सहायता समूह की मदद से यहाँ तमाम जो 300 प्रकार की जड़ी बूटियाँ हैं और गौकाष्ठ बनाने में उन, उनकी सबकी आप हेल्प ले रहे हैं। तो आजकल गाँव की अगर हम बात करें तो लगभग लगभग गाय गाँव से गायब होती जा रही है, उसकी जगह अब भैंस ने ले ली है। तो क्या आप किसी ऐसी कोई कार्यशाला का आयोजन कर चुके हैं या करने वाले हैं ताकि गाँव में गाय का आगमन दोबारा हो?
गौ उद्योग ग्राम का जो संकल्प है वो यही है, हम पिछले सात वर्षों से एक ही काम कर रहे हैं कि उनको अवेयरनेस प्रदान करना है। <coughs> जब उनको दिखने लगा है अब के गाय के गोबर की लकड़ी बिक रही है, हमारे जयपुर के मीडिया के साथियों ने हमें बहुत सहयोग किया है, उन्होंने इस क्रांति को क्रांति बनाने का काम किया है। उन्होंने ये दुनिया को बताया कि गाय का गोबर यहाँ से बिक रहा है, यहाँ से ये कार्यक्रम हो रहे हैं। आज आप देख रहे हैं ये इस ऑर्गेनिक पार्क में 300 तरह की जड़ी बूटी है, गर्मी में कम पानी के होते हुए भी यहाँ हरियाली है, 300 तरह के पौधे होना और उनको बिना मतलब जो है मतलब संसाधन की कमी के बावजूद भी यहाँ पर इस तरह का वातावरण होना, साथ में इनकम भी होना, ये बहुत बड़ी बात है। तो हम ऐसे गाँव का निर्माण करने के साथ साथ में प्रत्येक घर में एक गाय, देसी गौ माता को पहुँचाने का कार्यक्रम करेंगे। अभी हमारे पास में कोई आर्थिक सहयोग राज्य व केंद्र की तरफ से नहीं है, लेकिन हम सहयोग मिले या नहीं मिले, हम इस दिशा में काम करते रहेंगे। और हमारा जो जो सोच है कि Rajasthan के दस हज़ार दो सौ पंचायतों को निश्चित गौ आधारित पंचायत बनाना, इसमें हम गाय के बिना नहीं कर पाएंगे, तो हम गाय को आगे रखेंगे और उसके लिए कलेक्शन सेंटर भी बनाएंगे, गोबर के कलेक्शन सेंटर। अभी तक आपने सुने होंगे कि दूध के कलेक्शन सेंटर, अब हम गोबर के कलेक्शन सेंटर बनाएंगे। और एक टीम हमारी काम भी कर रही है, गौमूत्र को निकालने के लिए हम एक कोई यंत्र बना रहे हैं कि आराम से गौ माता का गोबर, गौमूत्र इकट्ठा किया जाए। तो ये सब कर रहे हैं। जब भी, भी मोदी जी से भेंट होगी तो उनसे हम निवेदन करेंगे, उनसे सहयोग मांगेंगे और निश्चित मुझे मालूम है कि उनका हमें सहयोग मिलेगा।
तो हमारे साथ अतुल गुप्ता जी, और जाहिर सी बात है पिछले सात साल की जो इनकी मेहनत है, गाय के गोबर से जो लकड़ी इन्होंने बनाई है वो वाकई में हमारे पर्यावरण को शुद्ध करेगी, क्योंकि लकड़ी एक ऐसी चीज़ है कि मनुष्य के हर एक काम में वो काम आती है। भले ही वो होली का दहन हो, घरों में अगर चूल्हा है वहाँ लकड़ी का काम होता है, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज में ब्रॉयलर्स में लकड़ी का काम होता है, अंतिम क्रिया तक में लकड़ी का काम होता है। तो अगर हर उस जगह अगर ये गौकाष्ठ जलेगा तो ना सिर्फ हमारा पर्यावरण शुद्ध होगा बल्कि गाय आधारित जो उद्योग है उन्हें भी बल मिलेगा। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, Navtej TV, Jaipur.